कुछ कैसे करेंगे तो इस वीडियो में पूरी जानकारी हम आपको बताएंगे तो इसके लिए वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखे एक एक पॉइंट मिस ना करें तो जैसे ही आप अपना एंजल वन अप्लिकेशन को पिन करेंगे तो सबसे पहले आपका वहाँ पे गोल्ड बोंस यह सारे चीज वहाँ पे सो हो रहा होगा उसके जस्ट आगर आप नीचे देखेंगे तो आपको होम का पीज मिलेगा वॉचल इसके बाद पोटफोलियो का पीज ओडर श का पेज अड़ एकाउंट का पीज मिलेगा चिक हैं यह सारे चीज़ वहाँर आपको दिखड़ाए होंगे छीखियाır चीखिया है और आपको इसमें क्या करना परता है तो सबसे पहले जब आप पहली बार स्टार्ट कर रहे हैं तो जो भी आप कुछ buy करेंगे सबस्लend आप को buy करने के लिए करना क्या परेगा तो सबसे पहले आप बहतर तरीके से ये पता कर ले कि मार्केट अगर आप इंडेक्स में काम करते हैं स्टॉक में काम करते हैं इंट्राडे में काम करते हैं तो इंट्राडे का मतलब होता है डेली वाई करके डेली अगर आप उसके सेल करते हैं तो उसको इंट्राडे कहते हैं आई वाई किये, एंड कल आपको सेल करना है, तो हम लोग BTSD करते हैं, BTSD करते हैं, तो BTSD भी आप कर सकते हैं, Index में BTSD, तो यह सारे सीज़े हैं, इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना पढ़ेगा, Watch List को Kill करना पढ़ेगा, तिक है, Watch List को Kill करना पढ़ेगा, तो आपको कुछ इस परकार का interface आपके सामने open हो जाएगा यहाँ पर क्या है कि search war का एक option दीख रहे होगा सर्च वार के option को kill करना है जैसे search war के option को kill करेंगे kill करने के बाद आपको जो भी buy करना वो आप यहाँ पर search करेंगे सपोज़ेट मुझे पता चलो मार्केट अब यहां से उपर जाएगा ठीक है तो 19,400 ठीक है चलो 19,400 का मैं कॉल ले लेता हूं सस्ता में मिल जाएगा निप्टी फिटिटि प्रिटिए ओके चलो लिए यहां पर सर्च करेंगे तो यहां पर आज आएगा यहां पर एक्सपाइडी भी आपको दिखेगा देखेंगे यहां पर क्या है एकशो सोलर उपय भी चल रहा है, ठीक है, एकशो पंदरे, एकशो सोलर के आसपार सभी यह trade कर रहा है, ठीक है, तो यह है इसे जब आप buy करेंगे, ठीक है, इसी तरीके से, आप यहाँ पे, इसे kill करके, buy कर सकते हैं, ठीक है, देखिए, अभी market, हम बोले के उपर जा रहा है, तो मुखे रूप से ये market अभी उपर movement कर रहा है तो आप चाहे तो इसको जैसे buy करेंगे and buy जब करेंगे तो buy करने के बाद यहाँ पे buy पे जैसे kill करेंगे kill करने के बाद किसकी सीजों को आपको ध्यान रखना है आईए इसके बारे में थोरा जानते हैं या robot order लगाना है तो इसके लिए आपको intraday में buy करना परता ठीक है and उसके बाद आपको इसमें क्या लिखना परता है lot size ठीक है आपको कितना लेना है क्योंकि एक lot में 50 quantity होता है जैसे आपको एक lot लेना है तो 50 लिखना है दो lot लेना है दस lot चाहिए तो 500 quantity होगा तो यहाँ पर 10 लेकेंगे ठीक है तो प्रतेक application में अलग-लग तरीके से यहाँ पर होती है ठीक है and उसके बाद क्या है उसके बाद है आपको market price and limit price market price क्या होता है and limit price क्या होता है जैसे माल ले जाए कि अभी market price यह चल रहा है 123, 123 रुपे से 24 रुपे कास्पास हो रहा है 124 प्लस हो गया ठीक है तो अगर हम चाहते कि नहीं इसको market price में ही buy करना है तो market price पे click करेंगे ठीक है market price पे click करके हम यहाँ से buy कर सकते है इसी जोग आप देखेंगे market price में देन हम buy डालेंगे और उसके बाद हम यहाँ से आराम से easy way में market price में click करके यहाँ से buy कर सकते है बट अगर हम चाहेंगे कि नहीं limit price में यानि कि यह अगर चल रहा है supposed at 122 यानि कि यह 130 रुपे चल रहा है अगर हम चाहते हैं माल ले जाए कि इसको हमको 110 रुपे बाई करना है माल ले जाए मुझे 120 रुपे मुझे लग रहा है कि चलो buy करना suppose that एक बाद बता रहे है इस तरीके सब कर सकते है 120 लिखोगे लिखने के बाद यहाँ पर buy जो confirm है यह order को जैसे आप place करेंगे तो यहाँ पर आपको यह दिखाना है start कर देगा इससे पहले हम lot size कर लेते चलो माल ले जाए कि एक lot लेना है एक जैसे आप यहाँ पर लिखे होगे एक lot तो यहाँ पर दिखाएगा कि कितना आपका approach, balance कट सकता है जो आपका अब label होगा यह balance यहाँ पर आपको show होगा यह हमारा angel one का है चुकि हम angel one में trade नहीं करते हैं तो यह हम आपको सीखाने के लिए इस account का use करते हैं तो इस सीज़े से आप यहाँ से उसके बाद जैसे ही buy पे kill करेंगे तो buy हो जाएगा जैसे ही आपका buy हो जाता है तो buy होने के बाद यह show कहा करेगा तो buy करने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पे जो पीछे back करेंगे बैक करने के बाद आपको यहाँ पे दिख रहा है order order पे आप kill करेंगे जैसे आप order पे kill करेंगे तो आपको देखे क्या देखेगा कुछ इस परकार का interface आपके सामने आजाएगा यहाँ पे क्या होगा कि जितना भी आपका history होगा जो buy किये होंगे कोई भी होगा वो सारा चीज pending position जो आपका चल रहा होगा profit loss क्या हो रहा है सारा कुछ यहाँ पे आपका show करेंगा औके और उसके बाद माल लिया जाए करसके बाद माल लिया जाएगा